NCRT 9th Class का हम अध्यादो कर रहे हैं जिसका नाम है क्या हमारे आसपास के पदार शुद्ध है और जो पार्ट के पिर्शनोत्तर हैं उनके उपर हम वीडियो पहले ही बना चुके हैं अगर आप उन वीडियो को देखना चाहते हैं तो चैनल पर जाकर देख सकते हैं बाकी जो अभ्यास का पहला क्वेश्चन है हम उस क्वेश्चन को इस वीडियो में देखने वाले हैं बाकी दो-दो क्वेश्चन या तिन-तिन क्वेश्चन करके क्वेश्चन के साइज के हिसाब से वीडियो बना करके हम चैनल पर डालते जाएंगे आप उनको वहाँ पर जाकर देख सकते हैं तो पहला question अभ्यास का है इसमें पूछा गया आप से निमलेकित को अलग करने के लिए आप किन विदियों को अपनाएंगे तो सबसे पहले पूछा गया sodium chloride sodium chloride भोलते नमक को जल के विलियन में अलग करने के लिए जहां पर देख लिए थुरी language इसने ठीक नहीं लिक रखी तो इसलिए इसका answer होगा sodium chloride को वास्पी करन द्वारा या आस्वन विदि द्वारा पिर्थक किया जाता है वास्पी करन या आस्वन विदि होती है जैसे यह हमारे पास कोई बीकर है अगर इसमें जल मिला हो जल है और इसमें अगर हम नमक मिला देते हैं और जब हम इसमें burner की साहता से heat apply करेंगे तो क्या होगा यह जो पानी होता है भाब बन के उड़ने लगता है 100 degree Celsius पे पानी भाब बन के उड़ जाता है और जो बीकर है उसमें नमक सेस रह जाता है यानि कि sodium chloride सेस रह जाता है इस विदी को वास्पी करन विदी या आस्वन विदी बोलते हैं इसके बाद अगला question है इसमें पूछा गया ammonium chloride को sodium chloride ता था ammonium chloride के मिसरन से अलग करने में कौन से विदी का उपयोग करेंगे तो इसमें आपको बताना ammonium chloride को sodium chloride ता था ammonium chloride के मिसरन से उर्द पातन विदी द्वारा पिर्थक किया जा सकता है अब देखें मैं यहाँ पर बता देता हूँ आपको उर्द पातन क्या होता है सबसे पहले है उर्द पातन उर्द पातन एक ऐसी पर किया होती है जिसमें ठोस माली जी यह को ठोस पधारते है हमारे पास जव यह directly वेपर यानि की वास बनकर भब बनकर उड़ जाता है जब को ठोस डार्येक्ट भब बनकर उड़ जाता है उसको हम बोलते हैं ईूर्द पातन जैसे जो toilet में हम use करते हैं ordinal, ordinal thos होता है और वो कुछ कोछ दनों में भाब बनके उड़ जाता है तो इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं उड़ने वाले पधार्थ होते है और जो ammonium chloride होता है, उड़ने वाला पधार्थ होता है जब sodium chloride और ammonium chloride को एक साथ रखा जाए तो खुला छोड़ दिया जाता है तो ammonium chloride उड़ने वाला पदार्थ होता है जो कि solid होता है यानि कि ठोस होता है और यानि कि भाप में convert हो जाता है वास बनके उड़ जाता है तो यही है आपका जो मतलब ठोस डारेक्टली गैस में convert हो जाए या ammonium chloride ठोस होता है और यह गैस में convert हो जाता है इसको थोड़ा भी heat up करेंगे तो इन दोनों को साथ मिला करके heat up करेंगे तो उसको बोलते हैं हम उड़ दुपाता है यानि कि ठोस डारेक्टली गैस में convert हो गया इसके बाद अगले question में पूछा गया है धातू के छोटे टुकडे को car के engine oil से अलग करने में जो धातू के छोटे छोटे टुकडे होते हैं अगर हम car के engine oil से अलग करने के लिए कौन से विदी का उपयोग करेंगे तो यह तो आपको इस पस्टी नजर आ रहा है धातू के घातू के छोटे टुकडे को car के engine से engine oil से अलग करने के लिए चानने के विदी द्वारा हम प्रत्ख कर सकते हैं जो लोह के टुकडे होते हैं और जो तेल होता है अगर वो मिक्स होता है अगर आम उनको छान दें तो तेल छन्नी में से फार निकल जाएगा और जो लोगे के टुकडे होते हैं वो छन्नी में ही रह जाएंगे तो अब छानने के विदी का यूज कर सकते हैं अगले पॉइंट में पूचा गया है दही से मक्खन निकालने के लिए इसका आंसर होगा दही से मक्खन निकालने के लिए अपके इंदरी करण यंत्र विदी का प्रियोग किया जाता है मैं यहां पर बता दू अपके इंदरी करणी है क्या होता है देखे अगर आपके पास यह कोई बढ़ता नहीं और इसमें आपकी दही रखी गई है क्या है दही और हमारे पास एक ऐसा सिस्टम होता है जो दही बिलोने वाला होता है ये क्या करता जब हम इसको इधर की तरफ और इधर की तरफ मूव करते हैं आगे पीछे की तरफ ये लेफ्ट राइट मूव करते हैं यानि कि इसको जब रोटेट किया जाता है घुमाया जाता है तो क्या होता इसमें जो दही होती है ये बहार की तरफ ऐसे फैलने लगती है अप केंदरी करण बोलते हैं हम इसको मतलब केंदर से बहार की ओर किसी सामान का चलना इसको बोलते हैं अप केंदरी करण तो इस विदी का नाम हो जाएगा आपके इंद्री करण विजी द्वारा दही से मक्षन को अलग किया जाता है अगले क्वेस्टेन में पूछा गया है जल से तेल नकालने के लिए अगर माल लीजी हम किसी हमारे पास को एक गिलास में पानी और असमें हम दो ढखकन तेल डाल देते हैं कैसे हम उसको तेल को अलग कर सकते हैं तो देखिए इस कांसर देख लेते हैं जल से तेल नकालने के लिए हम पिर्थक करन कीप का प्रियोग कर सकते हैं पिर्थक करन कीप होती है जो फिल्टर पेपर जो कीप बनाई जाती है हम उसका उयूज कर सकते हैं तो पिर्थक करन कीप कि दोवारा हम जल से तेल को अलग कर सकते हैं इसके बाद अगला कुछेन है इसमेंगे पूछा गया चाय से चायो की पत्तिonta करने के लिए चाय कि पत्तियों को अलग करने के लिए बहुते क्रिया जैसे फटकन विदी से अलग कर सकते हैं जो जब पेड में से चाय की पत्ती में से चाय को अलग किया जाता है तो इसको फटकारा जाता है फटकारा मतलब किसी बरतन में रखके फटकारा जाएगा उचाला जाएगा जो हलकी चीज़ा होती है वो उड़ करके आगे निकल जाती है और जिन में वजन होता है वो ठहरी रहती है तो यही आपका अंसर होगा फट करण विदी इसके बाद अगले क्वेस्चन में पूचा गया है बालू से लोहे की पिनों को अलग करने में जो बालू का मतलब होता है वो था रेत तो रेत से लोहे की करनों को कैसे अलग करेंगे हम चुम्ब के पिर्थक करन विदी द्वारा मेगनेट के साहता से तो बालू से लोहे की पिनों को अलग करने के लिए हम चुम्ब की है पिर्थक करन विदी का परियोग किया जाता है चुम्ब से लोहे की पिन है जो है आ भूसे से गेहुं के दानों को अलग करने के लिए बहुत एक विदी अपके इंदरन के द्वारा चंणी से छान कर या फटकना विदी द्वारा अलग किया जा सकता है तो देखे यह विलकुल आसान है अपके इंदरन विदी हो जाएगी जिसको अपके इंदरन विद्धी बोलते हैं और चन्नी छानने के द्वारा जो पतले पधार्थ जो भूसे का पतला पधार्थ होता है वो चन के छननी से बाहर नकल जाता और गेहूं चन्नी में रह जाते हैं और या फटकारने विद्धी हम अलग कर सकते हैं इसके बाद अगले question है पूछा गया है पानी में तैड़ते हुए महीन मिट्टी के कंड को पानी से अलग कैसे करते हैं जो पानी महीन मिट्टी के कंड को तैड़ते रहते हैं उनको हम अलग कैसे करते हैं तो इसको हम छानने की विद्वारा भी अलग कर सकत इसको भारण विदी भी बोलते हैं अगला question है पुष्प की पंखडियों के निचोड से विभिन रंजकों को पिर्थक करने में तो इस question है आप से पूछा गया है जो पुष्प की पंखडियों में निचोड से जो अलग-अलग परकार के रंग होते हैं हम उसको किस विदी द्वारा अलग कर सकते हैं तो इसका answer है आपका पुष्प की पंखडियों के निचोड से विभिन रंजकों रंजकों मतलब रंग को पिर्थक करने के लिए क्रोमेटोग्राफी विदी का प्रियों किया है तो आज की इस वीडियो में इतना ही हम फिर लोटेंगे अगले questions के साथ